सेना में एक दाल का वीडियो वायरल हुआ था और वो वीडियो जो फौजी तेज बहादुर ने बनाया था, उन्होंने आज JJP पार्टी ज्वाइन कर ली है क्योंकि Haryana विधानसभा चुनाव नज़दीक है। हमारे साथ मौजूद है। सर, आज आपने JJP पार्टी ज्वाइन किया है, क्या वजह रही?
जय हिंद, जय जवान, जय किसान। हमारी लड़ाई शुरू से ही भ्रष्टाचार के खिलाफ रही है और मेरी लड़ाई विचारों की अपनी लड़ाई है। जिस प्रकार से मैं बनारस में भी इन्हीं मुद्दों को लेके गया था प्रधानमंत्री जी के खिलाफ चुनाव, लेकिन दुर्भाग्य से इन्होंने साजिश के तहत पर्चा निरस्त करा दिया था। इसलिए अभी मैं करनाल से सीएम मनोहर लाल खट्टर जी के खिलाफ चुनाव लड़ रहा हूँ और JJP एक ऐसी पार्टी है Haryana के अंदर जो हमारे विचारों से मिलती है। माननीय दुष्यंत जी जो है एक ऐसे व्यक्ति जिनके अंदर जो हमारे कभी हम बचपन में ताऊ देवीलाल का नाम सुना करते थे, आज उनका चेहरा इनमें नजर आता है। इसलिए हमें खुशी है कि हमारे युवा एक जो नेता हैं जिनके नेतृत्व में हम चुनाव लड़ेंगे, उन्हीं के नेतृत्व में हमने ज्वाइन किया।
2019 के लोकसभा चुनाव में आप महागठबंधन से उम्मीदवार बनाए जाते हैं, लेकिन वहीं 2019 में जो Haryana के चुनाव हो रहे हैं विधानसभा, उसमें आप JJP पार्टी में शामिल हो गए हैं। क्या कोई दूसरा कांग्रेस या कोई अदर पार्टी, मतलब क्यों नहीं?
देखो, कांग्रेस ने कौन सा कम छोड़ा है? कांग्रेस भी तो इनकी, कांग्रेस भी तो चोर थी। कांग्रेस के ऊपर भी आप तमाम उनके लीडर जो हैं और आज कांग्रेस
तो फिर आप यूपी में जब लोकसभा चुनाव हुए तो क्यों कैंडिडेट के नाम पर क्यों अपना नाम आपने सामने रखा?
नहीं, किसमें? कांग्रेस में तो नहीं रखा।
महागठबंधन, महागठबंधन।
हाँ, महागठबंधन में मैंने कहा महागठबंधन ने मुझे टिकट दिया और सभी पार्टियों ने मुझे समर्थन दिया। अभी यहाँ भी मैं कह रहा हूँ, अगर दी कांग्रेस ईमानदार है और सच भी है तो यहाँ मैं चुनाव लड़ना, वो भी यहाँ भी समर्थन कर दें, हम समर्थन ले लेंगे। कांग्रेस से आपके माध्यम से हम कहना चाहते हैं कि आप देश हित की बात कर रहे हो तो देश का सैनिक जो है, पीड़ित सैनिक, जिस प्रकार से बीजेपी गवर्नमेंट ने उसका धोखाधड़ी किया, अगर दी आप सच्चे ईमानदार हो और राष्ट्र हित में बात करते हो तो आप यहाँ भी हमें समर्थन दीजिए। सभी पार्टियों से हम तो अनुरोध करते हैं, आप समर्थन दे दीजिए हमें।
अब चुनाव को कुछ ही दिन बाकी हैं, तो अब किस तरीके से आप कहाँ से चुनाव लड़ने वाले हैं?
मैं अभी करनाल से चुनाव लड़ रहा हूँ और कल ही मैं करनाल जा रहा हूँ, करनाल से चुनाव लड़ेंगे।
तो बीस पच्चीस, बीस बाईस दिन रह गए हैं वोटिंग को लेकर, तो क्या बीस दिन में आप अपनी जो करनाल की जनता है वहाँ पर अपनी पहचान बना पाओगे?
हाँ, क्यों नहीं बना पाएंगे? हम किसान के बेटे हैं, जवान हैं, हमें दिन रात मेहनत की है, हम कोई एसी में रहने वाले थोड़े ना हैं। अठारह अठारह घंटे वहाँ लोगों से मिलेंगे जुलेंगे। और ऐसा नहीं है करनाल की जनता बदलाव चाहती है, क्योंकि करनाल का क्षेत्र एक व्यवसायिक क्षेत्र है और वहाँ पर व्यवसाय की हालात ये है कि सभी जो है व्यवसाय धीरे धीरे बंद हो रहे हैं। बहुत बुरी हालात है करनाल की। तो करनाल की जनता हमें सहयोग करेगी, हम पूर्ण विश्वास है।
मुद्दे कौन से रहेंगे आखिर?
आज जो Haryana के अंदर बेरोजगारी है, जो किसानों की हालत है, जवान की हालत है, युवाओं की जो हालत है, ये तमाम मुद्दे हैं। यही देश के सामने आज Haryana के सामने जो परिस्थिति है, खासकर युवाओं की विशेषकर, उनके लिए कोई नौकरियां नहीं है। खट्टर साहब कहते हैं कि प्राइवेट में जॉब करो, तो प्राइवेट में भी आपने ताले लगा दिए, जाएँ तो कहाँ जाएँ? तो ये तमाम आज Haryana को कर्जदार आपने बना दिया, कितना पीछे धकेल दिया, ये तमाम मुद्दों के साथ लड़ेंगे।
पंजाब केसरी से बात करने के लिए धन्यवाद। दिल्ली से कमल कुमार कंसल, पंजाब केसरी टीवी।